समझने की कोशिश करेंगे कि रिवर गंगा का उद्गम कहां से होता है और किन मेजर रिवर से मिलके रिवर गंगा बनती है और साथ ही इस वीडियो में हम समझेंगे कि पंच प्रयाग क्या होते हैं दोस्तों सबसे पहले बद्रिनाद से निकलती है विश्णु गंगा और नीती पास से धौली गंगा ये दोनों नदियां जाके मिलती है विश्णु प्रियाग में और मिलकर बनाती है अलक नंदा रिवर आगे बढ़के अलग नंदा नंद प्रयाग में नंदाकनी नदी से मिलती है और फिर आगे चलते हुए कर्ण प्रयाग में पिंडार गंगा नदी से थोड़ा आगे बढ़ें तो अलग नंदा रुद्र प्रयाग में केदार नाच से निकली हुई मंदाकनी नदी से मिलती है अलग नंदा और आगे चलती है और फिर देव प्रयाग में गंग उतरी से निकली हुई भागी रती से मिल जाती है और उन दोनों नवियों से मिलकर फाइनली बनती है गंगा जिसे हिंदू धर्म में मा गंगा भी कहा जाता है और पवित्रता का एक प्रतीक माना जाता है तो अगर आप चाहते हैं कि हम किसी और नवी के उद्गम और उसकी सहायक नवियों को मैप की मदद से समझाएं तो आप उसका नाम कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं लोस्त वीडियो में हम मैप की मदद से समझाएं